हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Suraj Patel education में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड commerce स्टूडेंट के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, because आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को Economic IMP Question bank देने वाला हूं। तो जितने भी मेरे भाई दोस्त बहन जो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के हैं वो आज इस चैनल पे अगर नए जुड़े हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बाजू के बेल आइकन को दबा लीजिए, because इसी तरीके से आने वाले टाइम में मैं आपको अकाउंट सब्जेक्ट का, एसपी सब्जेक्ट का, ओसी सब्जेक्ट का मैंने पहले ही दे चुका है इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज, तो आप जाके उस वीडियो को भी देख सकते हैं और कहां से डाउनलोड करना है वो भी उस वीडियो में बता दिया है। इस वीडियो को भी एंड तक जरूर देखना, because इस वीडियो में को भी इस वीडियो में भी दोस्तों मैं आप लोगों को बताऊंगा कि ये एमसीक्यूज आपको कहां से लेना है। साथ ही साथ मैंने economics का आपको पांच पेपर पैटर्न दिया हुआ है प्रैक्टिस करने के लिए दोस्तों, ठीक है। पांच अलग-अलग क्वेश्चन पेपर दिया हुआ है, आप प्रैक्टिस कर लीजिए। अगर आपने इस क्वेश्चन पेपर को ही प्रैक्टिस कर लिया दोस्तों 80 प्लस मार्क्स आपके कहीं नहीं जाएंगे, आपको 80 प्लस मार्क्स मिल जाएंगे अगर आपने यही क्वेश्चन पेपर को प्रैक्टिस कर लिया। दोस्तों ऊपर आपको दिख रहा होगा प्रोटोन, ये प्रोटोन क्लासेस मेरे क्लासेस का नाम है, इसके लिए आपको दिख रहा होगा because ये पूरा चीज मैंने मेरे क्लास के स्टूडेंट को दिया है स्टडी मटेरियल। ये चीज आप लोगों के लिए भी यूजफुल होगा, इसके लिए आप लोगों के लिए भी वीडियो बना के दे रहा हूं। दोस्तों आज मेरा कंसेप्ट जो है पेपर पैटर्न डिस्कस करना नहीं है, आज जो मेरा कंसेप्ट है कि आप लोगों को Economic important question bank देना है। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को कंटिन्यू करते हैं आगे, और अगर फिर से कहूंगा कि जो नए दोस्त भाई बहन है प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले। दोस्तों पहला जो क्वेश्चन है आप लोगों के सामने देख लीजिए, पहला ही क्वेश्चन आपको देखते बरोबर समझ में आ जाएगा कि यार क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। Explain the concept of micro economic and its feature. दोस्तों ये जो माइक्रो और मैक्रो को लेके है दोस्तों, ये माइक्रो Economic और मैक्रो Economic दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होते हैं और ये दोनों में से कोई एक क्वेश्चन एग्जाम में हंड्रेड परसेंट पूछ ही रहता है, मेजोरिटी टाइम पूछता ही है। तो दोस्तों मैंने पहला जो क्वेश्चन है माइक्रो इकोनॉमी को लेके पूछा है और इस क्वेश्चन को आपको तैयारी करके जरूर जाना है। Then दोस्तों सेकंड क्वेश्चन है डिस्कस द वेरियस सोर्स। एक मिनट दोस्तों कुछ चेंजेस हो गया, आ, आ गया। Discuss the various source of non tax revenue, ठीक है दोस्तों, ये आपको आपको सेकंड क्वेश्चन इधर आपको दिख रहा होगा दोस्तों, ठीक है। Then हम थर्ड क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, organisation sectors of the money market in India. दोस्तों मैं आपको सिर्फ क्वेश्चन रीड करके बता रहा हूं, अभी मैं क्वेश्चन का आपको पैटर्न भी बताऊंगा कि वो कितने कितने मार्क्स के लिए पूछ सकता है। अगर दोस्तों कि मैं आपको एक बार पेपर पैटर्न दिखा देता हूं कि पहला जो क्वेश्चन होता है वो ऑब्जेक्टिव टाइप होता है, ठीक है, ए बी सी और डी।
चार कैटेगरी में उसको डिवाइड किया हुआ रहता है। क्वेश्चन नंबर जो टू होता है वो आपको कंसेप्ट एक्सप्लेन करने के लिए होता है, जो दो दो मार्क्स का एनी थ्री करना होता है। देन उसके बाद आपको डिस्टिंग बिटवीन आता है जो दो दो मार्क्स के ही होते हैं। देन बाद में आपको आता है डिटेल क्वेश्चन को एक्सप्लेन करना है, जो चार मार्क्स के लिए एक क्वेश्चन आते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर में जो दोस्तों होते हैं वो भी क्वेश्चन को रीजन दे के एक्सप्लेन करना रहता है, तो दोस्तों वो भी चार मार्क्स के एक है, ठीक है। देन क्वेश्चन नंबर फाइव में आपको कोई डायग्राम दे दिया रहेगा, आपको उस डायग्राम को एक्सप्लेन करना रहेगा, ठीक है दोस्तों। देन उसके बाद दोस्तों हम नीचे आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स, जो आठ मार्क्स का एक क्वेश्चन होगा। दोस्तों अभी जो मैं आप लोगों को क्वेश्चन दिखा रहा हूँ, ये क्वेश्चन आपकी कई क्वेश्चन को कवर कर लेता है। अभी मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ, जैसे कि क्वेश्चन नंबर फोर, ठीक है, जो आपको इंपॉर्टेंट आईएमपी दे रहा हूँ फोर वाला, what do you understanding by the index number, ठीक है। अगर दोस्तों ये इतना ये पूछा तो शायद ये दो मार्क्स के लिए भी पूछ सकता है, लेकिन आगे का अगर उसको साथ में जोड़ दिया, discuss the types of index number, अगर ये दोनों साथ में पूछा दोस्तों तो याद रखना कि ये क्वेश्चन आठ मार्क्स के लिए आएगा। लेकिन अगर सिर्फ इतना पूछ लिया discuss the types of index number, तो दोस्तों ये चार मार्क्स के लिए क्वेश्चन हो जाएंगे। दोस्तों मैं आपको इसलिए क्वेश्चन के बारे में भी पूरा डिटेल बताते चल रहा हूं कि क्वेश्चन किस तरीके से पूछा जा सकता है। देन बाद में फाइव इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे देख लेते हैं दोस्तों। What do you understanding national income and discuss his feature. दोस्तों काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, नेशनल इनकम को लेके कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है, तो इसे जरूर आप करके जाइए। सिक्स है explain the reason for growth in public expenditure. Public expenditure के रिलेटेड भी काफी बार क्वेश्चन आया हुआ है। और जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कई बार एग्जाम में पूछा है, वो है सेवन नंबर का question, explain the law of supply and assumption, ठीक है दो, दोस्तों लॉ ऑफ सप्लाई कई बार एग्जाम में आ चुका है। देन उसके बाद वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, दोस्तों जितने भी क्वेश्चन दिया डेफिनेटली इंपॉर्टेंट ही है, तभी आप लोगों को दे रहा हूं यार, नहीं तो नहीं देता मैं। दोस्तों आठवां है what do you understanding by macro economic is also discuss is scope. दोस्तों जैसे कि मैंने बोला था माइक्रो मैक्रो दोनों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो दोस्तों ये मैक्रो है और ये ऊपर वाला जो क्वेश्चन नंबर वन आप इधर देख रहे हो, ठीक है दोस्तों, ये ऊपर वाला ये वाला ये माइक्रो है, ठीक है, तो ये दोनों में कंफ्यूज मत होना आप। चलिए दोस्तों अब नाइन पॉइंट पे चले जाते हैं। Explain the different types of price elasticity of demand. दोस्तों price elasticity of demand hundred percent करके जाना, यह भी एग्जाम में पूछे जाते हैं, कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं।
अब दोस्तों बात करते हैं question number 10, what do you understanding by elasticity of demand. दोस्तों अगर इतना ही क्वेश्चन पूछा तो ये 4 मार्क्स के लिए पूछेगा। देन उसके आगे का देखो, explain the various type of elasticity of demand, ये भी अगर एक अलग से क्वेश्चन पूछा तो 4 मार्क्स के लिए पूछेगा। लेकिन दोस्तों अगर क्वेश्चन इस तरीके से बन गया, what do you understanding by elasticity of demand and उसके साथ ही explain the various types of elasticity of demand, मतलब ये दोनों क्वेश्चन को अगर मिला के पूछ लिया एग्जाम में तो दोस्तों ये 8 मार्क्स के लिए आएगा आप लोगों को क्वेश्चन। ठीक है दोस्तों, पेपर पैटर्न कैसे आने वाला है, उसका कैसा क्या होगा, वो मैं आपको कोई नेक्स्ट वीडियो में जरूर एक्सप्लेन करके बता दूंगा। इस वक्त तो इस चीज पे ध्यान देना बहुत जरूरी है। देन 11 क्वेश्चन देख लेते हैं, explain the advantage of foreign trade. Then 12.12 question जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, what is perfect competition and discuss its features. ठीक है दोस्तों, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे जरूर करके जाइए। देन उसके बाद दोस्तों ये जितने भी क्वेश्चन दिए हैं, आप अगर ये चीज करके जाते हो तो दोस्तों मैं एक चीज की गारंटी दे सकता हूँ। देखो भाई, ज्यादा हवे में उड़ने वाली बात नहीं करूंगा, एकदम सिंपल सी बात बोल रहा हूँ। अगर ये क्वेश्चन करके जाते हो, साथ ही साथ अगर आप ऑब्जेक्टिव भी कर लेते हो, ठीक है, एमसीक्यूज की बात करो, अगर आपने एमसीक्यूज में भी 20 में से 18 या 20 जो भी आप ला पाओ, 15 जो भी दोस्तों, वो प्लस ये क्वेश्चन अगर आप कर लेते हो दोस्तों, आपको 80 प्लस लाने से कोई रोक नहीं सकता। दोस्तों ये काफी इंपॉर्टेंट है कि एमसीक्यूज आपको 100% करके जाना है, काफी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज आप लोगों को मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, अब हम चल रहे हैं 13 नंबर पे थे। ठीक है, तो what do you understanding by the term of demand schedule and also explain individual and market demand schedule. देख सकते हो इंपॉर्टेंट जो आप लोगों को मैं दे रहा हूँ काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और ये सब शायद जो क्वेश्चन मैं आप लोगों को बोल रहा हूँ ये आप लोगों ने अपने क्लास के सर टीचर या कॉलेज के सर टीचर से भी डेफिनेटली सुना होगा। What do you understanding by utility and explain features also. Question number 15 को देख लेते हैं। Discuss the concept of utility, sorry, discuss the concept of utility and the relation between total and marginal utility. ठीक है दोस्तों, देन उसके बाद define monopoly competition and also discuss its features. 17 question को देखते हैं दोस्तों। दोस्तों देख लीजिए, मैं अभी भी बोल रहा हूँ कि मैंने आई थिंक कि 25 क्वेश्चन दिया, इससे ज्यादा नहीं दिया तो घबराइए मत। ठीक है, 17 चल रहा है। Structures of capital market in India. 18 question दोस्तों, कैपिटल मार्केट इन इंडिया जरूर करके जाइए, भूलना मत। Explain the output methods of measurement of national income. दोस्तों ऊपर भी मैंने आपको बोला था नेशनल इनकम के डेफिनेटली आप सॉल्व करके ही जाइए। अब डिस्टिंक्ट बिटवीन के एक क्वेश्चन जो मैं आप लोगों के दे दिया है कि public finance and private finance, ये क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है जिसके वजह से आप लोगों को मैंने दिया ये क्वेश्चन, तो इसे 100% करके जाइए। देख लेते नीचे कितने क्वेश्चन आप लोगों के बचे हैं, क्योंकि आप लोगों के दिल और दिमाग में भी चल रहा होगा।
कि सर कितने क्वेश्चन दिए जा रहे हो, ठीक है। जैसे कि हम ट्वेंटी पे अभी है, elaborate the scope of micro economic, ठीक है दोस्तों, ये स्कोप ऑफ माइक्रो Economic था, ऊपर मैक्रो था। Then distinct between फिर से एक बार आ चुका है जो माइक्रो Economic और मैक्रो Economic. दोस्तों अगर आपने ये तैयार कर लिया ना, तो अगर आपको माइक्रो Economic के बारे में बोला तो ये लिख देना, मैक्रो के बारे में बोला तो ये लिख देना, और अगर डिस्टिंक्ट बिटवीन पूछा तो ये दोनों लिख सकते हो। काफी कुछ कवर हो सकता है अगर आप करने चाहो तो। देखिए दोस्तों, जैसे कि मैंने 25 क्वेश्चन बोला था और ये 25 ही क्वेश्चन है। अब हम चल रहे हैं 22 क्वेश्चन पे। Write about change in direct of foreign trade. Then twenty third है, what do you understanding by the demand law and discuss its assumption also. दोस्तों डिमांड लॉ काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो एग्जाम में हमेशा पूछता है। इसके बाद का भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप देख लीजिए, खुद ही मैं रीड कर देता हूं आप लोगों के लिए। What do you understanding by oligopoly and what are the various features. दोस्तों ओलिगोपोली के रिलेटेड काफी बार क्वेश्चन आ चुके हैं एग्जाम में, आप प्रीवियस ईयर के पेपर उठा के देख सकते हो। डेफिनेटली कि पेपर पैटर्न चेंज हुआ है, लेकिन क्वेश्चन की जो वेटेज है वो तो डेफिनेटली चेंज नहीं हो सकते। जो पूछने वाले क्वेश्चन है वो डेफिनेटली एग्जाम में पूछे जाएंगे। Then 25 जो सबसे लास्ट ऑन लिस्ट है वो क्या है देख लीजिए, explain the change in supply. और दोस्तों फिर से एक बार जाते जाते आप लोगों को कहूंगा, अभी तक जा नहीं रहा हूं, वीडियो को एंड तक देखने बोला है तो एंड तक देखिए, मैं जरूर बताऊंगा कि ये क्वेश्चन आपको कहां से मिल जाएंगे। ऑल the best आप सभी दोस्तों को आपके एग्जाम के लिए। और बात कर लेते हैं कि ये जो एमसीक्यूज है, मतलब सॉरी ये जो क्वेश्चन है ये आपको कहां से मिलेंगे। दोस्तों ये आपको मेरे वेबसाइट Suraj Patel education पे जाना है, आपको ये मेरे वेबसाइट पे मिल जाएगा। जैसे ही आप इधर देखते हो यूआरएल देख सकते हो, Suraj Patel education dot com लिखोगे, आपको कुछ नहीं करना है, आपको एजुकेशन में जाना है, जूनियर एजुकेशन के वहां जाना है, ठीक है दोस्तों, और उसमें एस वाई जे सी पे क्लिक करना है। जैसे ही आप एस वाई जे सी पे दोस्तों क्लिक करोगे, आपके सामने पूरे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के जो लिस्ट है, साथ ही साथ पेपर पैटर्न के जो लिस्ट है वो आप लोगों के सामने आ जाएंगे। तो दोस्तों मैं इधर आपको दिखा भी देता हूं कि वो कैसे है और क्या है, या तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी इसके लिंक मिल जाएंगे। तो दोस्तों ये देखिए, आपको इधर दिख रहा होगा, ये economics के रिलेटेड एमसीक्यूज भी मैं आप लोगों के लिए प्रोवाइड किया, तो आप जाके उसे भी देख सकते हो। और ये देखिए नीचे आप लोगों को इंपॉर्टेंट question bank दिख रहा होगा ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का, तो आप इसे क्लिक करना, ओपन करना और जाके आप ये सभी क्वेश्चन को देख सकते हो, कॉपी कर सकते हो, या तो इसे हमेशा आप इस वेबसाइट पे आपको अवेलेबल मिलेगा, आप यूज कर सकते हो। तो thank you so much दोस्तों, फिर से मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।